Hello friends, welcome to STUDY TRICKS। इस लेक्चर सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं RAILWAY NTPC और ग्रुप डी के लिए जीके के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें हम यूथ कंपटीशन टाइम्स की बुक को सॉल्व कर रहे हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे इंडियन पॉलिटी का प्रैक्टिस सेट नंबर वन, जिसमें हम संविधान के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा के अध्यक्ष थे? तो कौन थे? Rajendra Prasad. Option number D correct हो जाएगा हमारा। तो कैबिनेट मिशन की संस्तुतियों के आधार पर भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा का गठन जुलाई 1946 ईस्वी में किया गया। 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। ये भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी थे। जबकि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है? ये कई संविधानों का मिश्रण है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। फ्रेंड्स, भारतीय संविधान कई संविधानों का मिश्रण है। भारतीय संविधान की अनेक देशी और विदेशी स्रोत हैं, लेकिन भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव भारतीय शासन अधिनियम 1935 का। तो एग्जाम में ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स, भारतीय संविधान के तीन सौ पचानवे अनुच्छेदों में से लगभग दो ढाई सौ अनुच्छेद ऐसे हैं जो 1935 ईस्वी के अधिनियम से या तो समानता ले लिए गए हैं या फिर उनमें थोड़ा सा परिवर्तन के साथ लिया गया है। आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारत में कौन सा दिन संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो कौन सा मनाया जाता है? 26 नवंबर। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। फ्रेंड्स, भारत में संविधान दिवस 26 नवंबर को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत वर्ष 2015 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 125वीं जयंती में किया गया। भारत का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हुआ और इसके कुछ मुख्य कुछ प्रावधान उसी दिन लागू कर दिए गए थे, जिसके फलस्वरूप इस दिन को संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। जबकि भारतीय संविधान 26 जनवरी 1950 को पूर्ण रूप से लागू किया गया, इसलिए 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? 26 नवंबर को। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, को संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान की अंगीकृत और अधिनियम अधिनियमित किया गया था? तो कब किया गया था? 26 नवंबर उनचास उन्नीस सौ उनचास को। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संविधान को अपनाने की तिथि दी गई थी दी गई है, जिसमें कहा गया है इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर को उन्नीस सौ उनचास को इदत द्वारा संविधान को अंगीकृत या अधिनियमित या आत्म आत्मपरिमित करते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का सर्वोच्च कानून किसे माना जाता है? तो किसे माना जाता है? भारतीय संविधान को। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। भारत का सर्वोच्च कानून भारतीय संविधान को माना जाता है। ये भारत का सर्वोच्च विधान जो संविधान सभा द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में पारित हुआ था, 26 जनवरी 1950 से प्रभाव, प्रभावी हुआ। ये विश्व के किसी भी गणतांत्रिक देश का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत का संविधान को लागू हुआ तो कब लागू हुआ? 26 एक उन्नीस सौ पचास को, यानी 26 जनवरी 1950 को। अगला क्वेश्चन हमारा, नीचे अतिकथन और कारण दिया गया है। तो पहला हमारा अभिकथन है, भारतीय संविधान 26 जनवरी 1950 से लागू हुआ। इसका कारण क्या? 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो फ्रेंड्स ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की उचित व्याख्या नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत का संविधान, भारत के संविधान का की मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे? Doctor Bhimrao Ambedkar. Option D हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो भारतीय संविधान की मसौदा समिति यानी ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष बी आर अंबेडकर थे। भारतीय संविधान बनने में कुल दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन लगे थे। इसका कुछ भाग 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लागू हो गया था, जबकि पूर्ण संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, संविधान सभा के 1946 के अंतर्गत भारतीय संविधान का निर्माण हुआ। तो फ्रेंड्स कैबिनेट मिशन प्लान 1946 के अंतर्गत भारतीय संविधान का निर्माण हुआ। आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारत के लिए सबसे बड़ा पहले संविधान सभा का विचार किसने दिया? तो किसने दिया था? एम एन राव ने। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो भारत में सर्वप्रथम संविधान सभा के निर्माण का विचार एम एन राव ने दिया। एम एन राव भारतीय साम्यवाद का पिता कहा जाता है। M N Rao Mexican communist party और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के निर्माता थे। आपको इस चीज़ भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत की संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो किसने की थी? सच्चिदानंद सिन्हा ने। इन्हें अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। तो ऑप्शन डी इसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे? Doctor B R Ambedkar. Option A correct हो जाएगा। फ्रेंड्स, प्रारूप समिति संविधान सभा की सभी समितियों में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण थी। इसका गठन उन्नीस उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। इस समिति का कार्य डॉक्टर अंबेडकर द्वारा तैयार संविधान का प्रारूप पर विचार करना था। इसमें सात सदस्य जिनके नाम इस प्रकार हैं। Doctor B B R Ambedkar अध्यक्ष थे। उसके बाद N Gopal Swami Ayyangar, Alladi Swami Iyer, doctor K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla.
एन माधवराव, इन्होंने बी आर बी आर मित्र की जगह ली, जिन्होंने स्वास्थ्य कारणों से त्याग पत्र दे दिया था। नेक्स्ट है हमारे टी टी कृष्ण कृष्णमाचारी, इन्होंने सन उन्नीस सौ अड़तालीस में डी पी खेतान की मृत्यु के बाद उनकी जगह ली थी। अगला क्वेश्चन हमारा, भारतीय संविधान के निर्माण के दौरान निम्नलिखित में से किसने उद्देश्यों के कथन ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को प्रस्तुत किया? तो किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू ने। ऑप्शन हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। तो जवाहरलाल नेहरू ने तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को संविधान सभा के सामने उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया। ये एक ऐतिहासिक प्रस्ताव था जिसमें स्वतंत्र भारत के संविधान के मूल आदर्शों की रूपरेखा प्रस्तुत की गई थी और वो फ्रेमवर्क सुझाया गया था जिसके तहत संविधान को का आगा आगे का कार्य आगे बढ़ना था। इसे 22 जनवरी उन्नीस सौ छियालीस को पारित किया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के प्रारंभ के समय इसे अध्यायों में विभाजित किया गया था। फ्रेंड्स, इसे 22 अध्यायों में विभाजित किया गया था। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो मूल संविधान में फ्रेंड्स आठ अनुसूचियां थी, आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। फ्रेंड्स, भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव भारतीय शासन अधिनियम 1935 का है, तो ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारतीय संविधान सभा, संविधान सभा के पहले सत्र का आयोजन कब हुआ था? तो कब हुआ था? 1946 को। ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन की सिफारिश के वर्ष पर वर्ष 1946 में किया गया। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई, जिसमें सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। तो 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की दूसरी बैठक हुई, जिसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष चुन लिया गया था। और संविधान बनने में दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन का समय लगा था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, संविधान सभा ने किस दिन भारत के राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया था? तो कब अपनाया था? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया था? तो कब अपनाया था? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय प्रतीक भारत सरकार द्वारा कब अपनाया गया था? तो कब अपनाया गया था? 26 जनवरी 1950 को। <coughs> तो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत का संविधान गणतांत्रिक है क्योंकि, तो इसका कोई, इसमें कोई वशुंगत, वशुन्नागत घटक नहीं है। ऑप्शन डी इसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारत एक गणतंत्र है, गणतंत्र का मतलब क्या है? तो गणतंत्र का मतलब क्या होता है? राज्य का प्रमुख उसके लोगों के द्वारा परोक्ष रूप से चुना जाता है। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा।
फ्रेंड्स, भारत एक गणतांत्रिक देश है। गणतंत्र का एक ऐसा ऐसा देश होता है जहाँ के शासन राष्ट्र में सैद्धांतिक रूप से देश के सर्वोच्च पद पर आम जनता में से कोई व्यक्ति पदासीन हो सकता है। भारतीय संविधान में गणतंत्र की अवधारणा को फ्रांस से लिया गया है। आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अभी कथन दिया गया है, उसका कारण दिया गया है। तो भारत एक लोकतांत्रिक देश है। भारत, इसका कारण क्या है? भारत का अपना एक संविधान है। फ्रेंड्स, इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर ए की उचित व्याख्या नहीं है। ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं भारतीय संविधान के स्रोत यानी सोर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो पहला क्वेश्चन हमारा, भारत के संविधान की संसदीय सरकार की अवधारणा किस देश से गृहीत की गई थी? तो किस देश से ली गई थी ये? इंग्लैंड से। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। भारत का संविधान विश्व की किसी भी गणतांत्रिक देश का सबसे लंबा लिखित संविधान है। भारतीय संविधान में विभिन्न देशों से संवैधानिक तत्वों को लिया गया है, जैसे संसदीय सरकार की अवधारणा इंग्लैंड से, प्रस्तावना अमेरिका से, राज्य के निधि निदेशक तत्व आयरलैंड से लिए गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान में भाईचारे की भावना किस देश से प्रेरित है? तो किस देश से प्रेरित है? फ्रांस से। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, भाईचारे की विचार फ्रांसीसी क्रांति से प्रेरित है, जबकि प्रस्तावना का विचार अमेरिका से तथा प्रस्तावना की भाषा ऑस्ट्रेलियाई संविधान से, से प्रेरित है। आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारत के संविधान से स्वाधीनता और बंधुता को शुरू करने का विचार किस देश से प्रेरित था? तो किस देश से था फ्रेंड्स? फ्रांस से। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तो भारत फ्रेंड्स, भारत के संविधान का निर्माण विभिन्न देशों के संविधान से की सहायता से लिया गया है। फ्रांस से बात करते हैं तो गणतांत्रिक और प्रस्तावना से में स्वतंत्रता, समता, बंधुता के आदर्श वाक, ब्रिटेन से संसदात्मक शासन प्रणाली, एकल नागरिकता एवं विधि निर्माण प्रक्रिया, रूस से मौलिक कर, मौलिक कर्तव्यों का प्रस्ताव प्रावधान लिया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो कहाँ से लिए गए हैं ये? सोवियत संघ से। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान के मौलिक कर्तव्य बाईसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर संविधान संघ के संविधान से लिया गया है। इस संविधान का चतुर्थ भाग के, के बाद चतुर्थ ए में जोड़ा गया है, जिसमें मूल कर्तव्यों की व्याख्या की गई है। इसमें मूल कर्तव्यों की कुल संख्या कितनी है? ग्यारह।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में अलिखित आपातकालीन प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो किस देश से लिया गया ये? जर्मनी से। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो भारतीय संविधान के भाग 18 में अनुच्छेद तीन सौ बावन से अनुच्छेद 360 तक आपातकालीन उपबंधों का उल्लेख किया गया है, जिसका स्रोत जर्मनी की बीमर संविधान है, जिसके तहत तीन प्रकार के आपातकाल की व्यवस्था है, जबकि मौलिक अधिकारों का प्रावधान स्रोत संयुक्त राज्य अमेरिका, संघीय व्यवस्था का स्रोत कनाडा, संसदीय शासन प्रणाली तथा विधि का शासन ब्रिटिश संविधान से लिए गए हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं संघ राज्य क्षेत्र यानी कि यूनियन एंड स्टेट टेरिटरी। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद पैंतीस ए में निम्नलिखित में से किस राज्य के लिए विशेष प्रावधानों का उल्लेख किया गया है? तो किसका किया गया है? जम्मू कश्मीर का, जो कि में खत्म भी कर दिया गया है। तो ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा, इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तेलंगाना की रचना के बाद अब हमारे देश में राज्यों की संख्या कितनी है? तो कितनी है फ्रेंड्स? उनतीस। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो तेलंगाना भारत का उनतीसवां राज्य है। हैदराबाद को 10 साल के लिए तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की संयुक्त राजधानी बनाया गया है। वर्तमान स्थिति के अनुसार जम्मू कश्मीर और लद्दाख को केंद्र शासित बनाने के बाद भारत में 28 राज्य हैं और 9 क्या हैं? केंद्र शासित प्रदेश। तो ये उस टाइम के हिसाब से क्वेश्चन था, आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सन में उड़ीसा भारत संघ का एक स्वतंत्र राज्य के रूप में शामिल हुआ और अब भी है। तो फ्रेंड्स 1950 में उड़ीसा भारत संघ का एक स्वतंत्र राज्य के रूप में शामिल हुआ और ये अब भी है। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए में निम्नलिखित में से किस राज्य के लिए विशेष प्रावधानों का उल्लेख किया गया है? तो किस राज्य के लिए किया गया है? नागालैंड के लिए। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर में नागालैंड राज्य के लिए विशेष प्रावधानों का उल्लेख किया गया है, जबकि विशेष प्रावधान वाले राज्य एवं उससे संबंधित अनुच्छेद निम्न प्रकार हैं। महाराष्ट्र गुजरात के लिए अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर है, असम के लिए अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर बी है, मणिपुर के लिए अनुच्छेद अनुच्छेद इकहत्तर तीन सौ इकहत्तर सी है, आंध्र प्रदेश एवं तेलंगाना के लिए तीन सौ इकहत्तर डी है, जम्मू एवं कश्मीर के लिए अनुच्छेद तीन सौ सत्तर था जो कि हट भी चुका है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उन्नीस सौ उनचास में भारत का हिस्सा बना था तो कौन बना था? त्रिपुरा। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो स्वतंत्रता के पश्चात त्रिपुरा वर्ष उन्नीस सौ उनचास में भारत का हिस्सा बना था। एक जुलाई उन्नीस सौ तिरसठ को इसे केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। आगे चलकर इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर में इसे पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया। तो आप इस चीज़ को भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा भाग केंद्र शासित प्रदेशों से संबंधित है? तो कौन सा संबंधित है? भाग आठ। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा हमारा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, 21 जनवरी 1972 को गठन किया गया था, तो किसका किया गया था? मेघालय राज्य का। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो कुछ कुछ राज्य दिए गए हैं जिनका गठन के बारे में आप देख सकते हैं। तो मेघालय को 21 जनवरी 1972 में, तेलंगाना का 2 जून 1914 को, उड़ीसा को 26 जनवरी 1950 को, गोवा का 30 मई उन्नीस सौ सतासी को और तेलंगाना भारत में उनतीसवें राज्य के रूप में अस्तित्व में आया था। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हाल ही में बनाया गया है? तो कौन सा राज्य बनाया गया है? तेलंगाना। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। और ये कब बनाया गया है? 2 जून 1914 को, आंध्र प्रदेश से अलग कर कर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक भौगोलिक और राजनीतिक इकाई के रूप में तेलंगाना 2 जून 2014 को और भारत संघ के सबसे छोटे राज्य के रूप में बनाया गया। तो ये भारत के उनतीसवें राज्य के रूप में भारत का संघ का सबसे छोटा राज्य बनाया गया है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिक्किम कब भारत का एक राज्य बना था? तो कब बना था? 1975 में। तो फ्रेंड्स ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। 1975 ईस्वी में पैंतीसवें संविधान संशोधन में 1974 के द्वारा सिक्किम को ये राज्य सह राज्य का दर्जा प्रदान किया गया, जबकि छत्तीसवें संविधान संशोधन 1975 द्वारा सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा प्रदान किया गया। आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस वर्ष गोवा को महाराष्ट्र के साथ विलय करने का विकल्प दिया गया था? तो कब दिया गया था? उन्नीस सौ सड़सठ को। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। 16 जून उन्नीस सौ सड़सठ को श्रीमती इंदिरा गांधी की प्रधानमंत्री तत्काल में गोवा ओपिनियन पोल करवाया गया। ये संपूर्ण देश में करवाया गया था। ये प्रथम ओपिनियन पोल था जो गोवा को के महाराष्ट्र के विलय के विरुद्ध था। नेक्स्ट हम देखते हैं आर्टिकल्स एंड शेड्यूल्स, अनुच्छेद एवं अनुसूचियाँ। तो संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से कौन सा हमें समानता का अधिकार देता है? तो कौन देता है फ्रेंड्स? अनुच्छेद 14 से 18 तक। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स समानता का अधिकार संविधान के अनुच्छेद 14 से 18 में है। ये अधिकार अमेरिका अमेरिका के संविधान से लिया गया है। समानता के अधिकार से तात्पर्य है कोई भी व्यक्ति चाहे तो किसी भी धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान का हो, सभी को समान अधिकार प्राप्त होता है। इसके अतिरिक्त समानता के अधिकार में अस्पृश्यता जैसी कुरीतियों का भी अंत किया गया है। भारतीय सांसद अधिनियम 1955 द्वारा अगर कोई व्यक्ति अस्पृश्यता का समर्थन करता है तो उस पर जुर्माना लगाया जाएगा व कठोर कारावास का प्रावधान भी होगा। तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति पर महाभियोग लाने की प्रक्रिया प्रदान की गई है? तो किस अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया का प्रावधान किया गया है। राष्ट्रपति द्वारा संविधान के प्रावधानों का उल्लंघन पर संसद के किसी सदन द्वारा महाभियोग लाया जा सकता है, परंतु इसके लिए आवश्यक है राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले लिखित सूचना दी जाए, जिस पर उस सदन की एक चौथाई सदस्यों के हस्ताक्षर हों, जबकि अनुच्छेद बयालीस में प्रसूति सहायता तथा अनुच्छेद अड़तालीस कृषि एवं पशुपालन से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति किसी राज्य के संवैधानिक प्रणाली के विफल होने की दशा में उस राज्य का शासन संभाल सकता है? तो किस राज्य के, किस अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अनुच्छेद तीन सौ छत्तीस में कुछ सेवाओं के लिए कुछ समुदाय के को विशेष प्रावधान मिलता है, तो किसे मिलता है? एंग्लो इंडियन सम, समुदाय को। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अनुच्छेद तीन सौ छत्तीस में कुछ सेवाओं के लिए आंग्ल भारतीय समुदाय को विशेष प्रावधान मिलता है। इस सम, इस संविधान के प्रारंभ के पश्चात प्रथम दो वर्ष के दौरान संघ को रेल सीमा शुल्क, डाक व तार संबंधी सेवाओं में पदों के लिए आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों की नियुक्ति उसी आधार पर की जाएगी जिस आधार पर पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से ठीक पहले की जाती थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के आरक्षण को भारत के संविधान के अनुच्छेद के अंतर्गत शामिल किया गया था, तो किस अनुच्छेद के अंतर्गत? इक्कीस के। तो अनुच्छेद इक्कीस की बात करते हैं, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण किसी भी व्यक्ति विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन व्यक्ति स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता। ऑप्शन इसमें हमारा एक करेक्ट दिया गया है। नेक्स्ट है हमारा आर्टिकल उन्नीस, तो बोलने की स्वतंत्रता से संबंधित है। आर्टिकल बाईस, तो कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निवारक निरोध कानून है अनुच्छेद बाईस के अंतर्गत। अनुच्छेद बीस की बात करते हैं तो अपराध की दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण है, इन्हें भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के अनुच्छेद अठहत्तर में निम्नलिखित में से किसका वर्णन किया गया है? तो किसका वर्णन किया गया है? प्रधानमंत्री को अवगत करवाने की कर्तव्य से संबंधित। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग के अंतर्गत अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन सूचीबद्ध किए गए हैं? तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत से। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा।
फ्रेंड्स, राज्य के नीति निदेशक तत्वों को संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक शामिल किया गया है। यह बाध्यकारी नहीं है, कोई भी इसे लेकर न्यायालय नहीं जा सकता है। राज्य के नीति निदेशक तत्वों को आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। अनुच्छेद चालीस ग्राम पंचायतों के गठन से संबंधित है। अनुच्छेद अड़तालीस कृषि और पशुपालन संगठन से संबंधित है। आर्टिकल अड़तालीस ए पर्यावरण सुरक्षा से संबंधित है। आर्टिकल उनचास भारतीय राष्ट्रीय स्मारकों की सुरक्षा से संबंधित है। आर्टिकल पचास कार्यपालिका में न्यायपालिका पृथक्करण से संबंधित है। आर्टिकल इक्यावन अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा में अभिवृद्धि से संबंधित है। तो आपको इसे भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित है? तो कौन सा आर्टिकल संबंधित है? अनुच्छेद छियासठ। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित है? अस्पृश्यता का उन्मूलन से। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन अनुच्छेद मानव के यातायात एवं बाल श्रम की रोकथाम से संबंधित है? तो कौन सा आर्टिकल है? अनुच्छेद तेईस। तो अनुच्छेद तेईस में मानव के दुर्व्यवहार, बेगार और सभी प्रकार के बाल श्रम निषेध करता है। यह अधिकार नागरिक और गैर नागरिक दोनों के लिए उपलब्ध है। तो आपको इसे भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संघीय आधिकारिक भाषाओं का उल्लेख भारत के संविधान के किस अनुसूची में किया गया है? तो किस अनुसूची में किया गया है? आठवीं में। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, भारतीय संघ की आधिकारिक भाषाओं का उल्लेख भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में किया गया है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। इस अनुसूची में बाईस भारतीय भाषाओं को शामिल किया गया है। इनमें से चौदह भाषाओं का मूल संविधान में शामिल किया गया है। तो उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी भाषा को इस अनुसूची में जोड़ा गया। इसके बाद कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली भाषा को उन्नीस सौ बानवे में जोड़ा गया। दो हज़ार तीन में बोडो, डोगरो, डोगरी, मैथिली और संथाली भाषा को भी शामिल किया गया है। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची निम्नलिखित में से किसके बारे में है? तो किसके बारे में ये? दल बदल विरोधी कानून के। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार है? तो किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल उन्नीस ए के। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो भारतीय संविधान अनुच्छेद उन्नीस एक के सभी नागरिकों को छह अधिकारों की गारंटी देता है। वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार, शांतिपूर्वक निरोयुद्ध सम्मेलन का अधिकार, समागम या संघ बनाने का अधिकार, भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र निर्बाध संचरण का अधिकार, भारत के राज्य क्षेत्र में किसी भी भाग में निवास करने और बस जाने का अधिकार, कोई भी वृत्ति, व्यापार या कारोबार करने का अधिकार।
आप इस चीज़ को भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस अनुच्छेद में ये उल्लेख है कि मुख्यमंत्री राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाएगा? तो किस अनुच्छेद में ये कहा गया है? अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान में से किस अनुच्छेद में शिक्षा का अधिकार की व्याख्या की गई है? तो किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद इक्कीस ए में। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। भारत के संविधान में अनुच्छेद इक्कीस ए में शिक्षा के अधिकार की व्याख्या की गई है। राज्य छः से चौदह वर्ष के आयु के समस्त बच्चों को ऐसे ढंग से जैसा कि राज्य विधि द्वारा अवधारित करे निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्कीस ए निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित है? शिक्षा के अधिकार से। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। बताओ लौंडे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संविधान की छठी अनुसूची का पालन नहीं करता है जो जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन एवं नियंत्रण से संबंधित है? तो कौन सा रहा है? नागालैंड। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्य की जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में प्रावधान है। नागालैंड का प्रशासन एवं नियंत्रण छठी अनुसूची के अंतर्गत नहीं आता है, तो आप इस चीज़ को भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत का संविधान के आकार की सी को सीमित सीमांकन करता है जिसके तहत निर्वाचित सदस्य तथा सदस्य एंग्लो इंडियन समुदाय को प्रतिनिधित्व करते हैं जिन्हें भारत के राष्ट्रपति द्वारा नामांकित किया जाता है। तो फ्रेंड्स 550 और 2, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। तो भारत का संविधान लोकसभा का आकार को सीमित सीमांकन करता है जिसके तहत 550 निर्वाचित सदस्य तथा 2 सदस्य एंग्लो इंडियन समुदाय अनुच्छेद 371 के तहत प्रतिनिधित्व करते हैं जिन्हें भारत के राष्ट्रपति द्वारा नामांकित किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के अनुसार किस अनुच्छेद के तहत जीवन की सुरक्षा की व्यक्तिगत स्वाधीनता प्रदान की गई है? तो किस अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद 21 के अंतर्गत। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान का अनुच्छेद उनतीस निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार प्रदान करता है? तो कौन सा अधिकार प्रदान करता है? अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान भाग के भाग तीन में मौलिक अधिकारों के तहत अनुच्छेद उनतीस एवं अनुच्छेद तीस में संस्कृति एवं शिक्षा से संबंधित अधिकार प्रदान किए गए हैं, जिसमें अनुच्छेद उनतीस के तहत अल्पसंख्यक वर्ग के हितों के संरक्षण का संरक्षण उपबंध किया गया है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारे संविधान का कौन सा अनुच्छेद ये कहता है कि सदन में वोटों की समतुल्यता की स्थिति में स्पीकर के पास अंतिम कास्टिक मत होगा? तो कौन सा आर्टिकल कहता है? आर्टिकल 100। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 के तहत तैयार वार्षिक वितरण वार्षिक वित्तीय वितरण को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बजट। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो पहला बजट किसने पेश किया था? आर के, स्वतंत्र भारत का पहला बजट आर के षण्मुखम चेट्टी ने, जो कि 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को पेश किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्कीस ए में निम्नलिखित में से किस अधिनियम का उल्लेख किया गया है? तो किस अधिनियम का उल्लेख किया गया है? शिक्षा के अधिकार का। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्कीस ए में शिक्षा के अधिकार का उल्लेख किया गया है। इस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्य के छः से चौदह वर्ष की आयु के समस्त बच्चों को निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराएगा। ये छियासीवां संविधान संशोधन द्वारा 2002 में जोड़ा गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के राज्य एवं संघ शासित प्रदेशों को संविधान के किस अनुसूची में उल्लेख है? तो कौन सी अनुसूची में उल्लेख है? प्रथम अनुसूची में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट हम देखते हैं प्रेम्बल यानी प्रस्तावना से भारत द्वारा निरपेक्षता स्वीकार किए जाने के कारण भारतीय नागरिक को निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार प्राप्त है? तो कौन से अधिकार प्राप्त है? अपनी इच्छा अनुसार धर्म के अनुसरण का अधिकार। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवाद शब्द निम्नलिखित में से किससे अपनी प्रेरणा प्राप्त करता है? तो किससे प्राप्त करता है? रशियन क्रांति से। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवाद शब्द रशियन क्रांति से प्रेरित है। बयालीसवीं संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा संविधान की प्रस्तावनाओं में समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और अखंडता शब्दों को जोड़ा गया है। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के निर्माताओं की सोच भारत के संविधान के किस हिस्से में परिलक्षित होती है? तो किस हिस्से में? प्रस्तावना में। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, प्रस्तावना में पूरे संविधान का सार दिया गया है, इस चीज़ का भी ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान का कौन सा भाग इसके निर्माताओं की भावनाओं और आदर्शों को दर्शाता है? तो कौन दर्शाता है? प्रेम्बल यानी कि प्रस्तावना। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से भारत के बारे में सही कथन चयन करें। तो भारत एक नर धर्मनिरपेक्ष देश है जिसका कोई अपना धर्म नहीं है। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रस्तावना में निहित शब्द गणराज्य का ही अर्थ निम्न में से कौन इंगित करता है? तो कौन करता है फ्रेंड्स? देश के सर्वोच्च पद पर जहां राष्ट्राध्यक्ष एक वंशानुगत राजा होता है। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो गणराज्य जहां के शासन स्तर में सैद्धांतिक रूप से देश का सर्वोच्च पद पर आम जनता में से कोई भी व्यक्ति पदासीन हो सकता है, इस तरह के शासन को गणराज्य कहा जाता है। तो विकल्प डी गणराज्य शब्द का अर्थ इंगित नहीं करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान की प्रस्तावना यानी कि प्रेम्बल में प्रयुक्त शब्द गणतंत्र सूचित करता है। तो किसे सूचित करता है? कि देश का प्रधान निर्वाचित प्रतिनिधि है। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं नागरिकता यानी कि सिटीजनशिप। तो भारतीय संविधान का भाग सेकंड में निम्नलिखित में से किसके बारे में उल्लेख करता है? तो किसके बारे में उल्लेख करता है? नागरिकता के। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के प्रारंभ होने के बाद किसी अधिनियम से नागरिकता पाने और गंवाने के संबंधी प्रावधान है? तो किसमें है? नागरिकता अधिनियम 1955 में। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन भारत की नागरिकता प्राप्त करने की एक शर्त नहीं है? तो कौन सी नहीं है? संपत्ति अधिग्रहण। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, नागरिकता अधिनियम 1955 नागरिकता प्राप्त करने की पांच शर्तें बताता है। जन्म, वंशानुगत, पंजीकरण, प्राकृतिक एवं क्षेत्र समाविष्ट करने के अधिकार पर आधार पर नागरिकता प्राप्त की जा सकती है, जबकि संपत्ति अधिग्रहण से नागरिकता ग्रहण करने का प्रावधान नहीं है। नेक्स्ट हम देखते हैं मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट्स। तो भारत के संविधान में मौलिक अधिकारों को पारित करने का विचार किस देश से संविधान से प्रेरित थी? तो किस देश से थी? अमेरिका से। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के भाग तीन किस विषय से संबंधित है? तो किस विषय से संबंधित है? मौलिक अधिकार से। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के मौलिक अधिकार की संकल्पना किस देश से प्रेरित है? तो किस देश से है? अमेरिका से। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में कारखानों में कारखाने में रोजगार प्राप्त करने की अनुमत आयु क्या है? तो क्या है आयु? चौदह वर्ष। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान का वर्णित मौल, मौलिक अधिकारों में से निम्नलिखित में से कौन, कौन सा मौलिक अधिकार शामिल नहीं है? तो कौन सा नहीं है? संपत्ति का अधिकार। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान में के निम्नलिखित किस भाग भारतीय संविधान के निम्नलिखित किस भाग के तहत गोपनीयता के आधार का अधिकार का उल्लेख किया गया है? तो किस भाग में किया गया? भाग थर्ड में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, गोपनीयता का अधिकार भारत के संविधान की निम्नलिखित खंडों में से किस एक का अभिन्न हिस्सा है? तो किसका हिस्सा है? मौलिक अधिकार का। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख है? तो किसका उल्लेख है फ्रेंड्स? मौलिक कर्तव्य का। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में स्वर्ण सिंह समिति ने भारत में के संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ने की सिफारिश की, जिसके तहत उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भाग चार का में अनुच्छेद इक्यावन का के तहत मूल कर्तव्य शीर्षक के अंतर्गत दस मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया। तो बाद में छियालीसवें संविधान संशोधन के अधिनियम 2002 द्वारा एक नए मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया। वर्तमान में एक मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है? ग्यारह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान का कौन सा भाग राज्य के बच्चों, महिलाओं, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए विशेष प्रावधान बनाने का अधिकार देता है? कौन सा भाग देता है? भाग थर्ड। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के किस वर्ष का अधिकार अधिनियम आरटीएफ लागू किया गया था? तो कब किया गया था? 2009 में। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, भारत की शिक्षा अधिकार अधिनियम आरटीई 2009 में पारित हुआ था। एक अप्रैल 2010 में पूरे देश में लागू कर दिया गया, जिसके तहत छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मूलभूत अधिकारों से ज़्यादातर हमारे संविधान के, के अनुच्छेद में शामिल किए गए हैं। तो कौन से अनुच्छेद में? बारह से पैंतीस में। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प भारतीय नागरिक का मूलभूत अधिकार नहीं था? तो कौन सा अधिकार नहीं था? निजता का अधिकार। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। भारतीय नागरिक को निजता का अधिकार मूलभूत अधिकार नहीं था। वर्ष 2017 में नौ जजों वाली सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने सर्वसम्मति निजता के अधिकार के को मौलिक अधिकार बताया। पीठ ने कहा, निजता का अधिकार संविधान के अनुच्छेद इक्कीस एक के तहत के दिए गए जीने का अधिकार और व्यक्ति की स्वतंत्रता का हिस्सा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षा का अधिकार किस बार मौलिक अधिकार में शामिल किया गया? तो कब किया गया? अप्रैल 2010 में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक अधिकार नहीं है? कौन सा नहीं है? देश की रक्षा का अधिकार। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो देश की रक्षा का अधिकार एक क्या चीज़ नहीं है? मौलिक अधिकार। ये क्या एक मौलिक कर्तव्य है, तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। और स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल उन्नीस से बाईस तक है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, चार मूलभूत चार मूलभूत अधिकारों में से एक का चयन करें जो भारत के नागरिकों और विदेशियों के लिए उपलब्ध होता है। तो कौन सा होता है? धार्मिक मामलों का प्रबंधन कराना की स्वतंत्रता, जो कि आर्टिकल 26 में दिया गया है। नेक्स्ट हम देखते हैं मौलिक कर्तव्य। तो हमारे संविधान के अनु, किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारतीय नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को समाविष्ट किया गया है? तो किसमें किया गया है? अनुच्छेद इक्यावन ए में। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान में कितने मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? तो कितने किया गया है? ग्यारह का। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान में कितने मौलिक कर्तव्यों को प्रतिस्थापित किया गया है? तो कितने किया गया है? ग्यारह। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं नीति निर्देशक तत्व के most important question. Doctor Bhimrao Ambedkar द्वारा भारतीय संविधान की किस भाग को संविधान की अनुयुक्त की अनोखी विशेषता भी कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? राजकीय निधि निदेशक सिद्धांत को। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। राज्य के निधि निदेशक सिद्धांत को डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा संविधान की अनोखी विशेषता कहा गया है। इसका वर्ण भाग चौथा में, भाग चौथे में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के तक है। इसका ये उपलब्ध उपबंध आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। तो भाग चार को संविधान की चेतना भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान में समान नागरिक संहिता का को प्रावधान का उल्लेख किया गया है, तो किस भाग में किया गया है? भाग चार में। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग में कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग किया जाता है? तो किसमें? राज्य के निधि निदेशक सिद्धांत में। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो भारतीय संविधान के भाग चार के अनुच्छेद पचास में कार्यपालिका से न्यायपालिका को पृथक्करण किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान का चौथा अध्याय किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित? राज्य के निदेशक तत्व से। आपको ये चीज़ भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्य की नीति निदेशक सिद्धांतों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सच नहीं है? कौन सा सच नहीं है? ये अपने ये अपने परिवर्तनीय परिवर्तनीय होते हैं और इन्हें कार्यान्वयन करने के लिए किसी भी कानून की आवश्यकता नहीं होती है। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, समान सिविल संहिता का वर्ण संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो किस आर्टिकल में किया गया है फ्रेंड्स? आर्टिकल चवालीस में। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे पॉलिटी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसका हमने practice set number one discuss किया। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो।
Friends, अगर इस video का पीडीएफ लेना चाहते हैं तो Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में नए अपने प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।